बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
अगर आपके शत्रु और आपके विरोधी आपको परेशान कर रहे हों, आपके ऑफिस में, आपके मोहल्ले में, आपके पड़ोस में, तो क्या उपाय करें? हम आपको ये नहीं कहेंगे कि आप ऐसा उपाय करिए जिससे शत्रु विरोधी मर जाएं। किसी को मारने वारने का कोई उपाय नहीं होता है और ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए। शत्रु और विरोधी आपको परेशान न करें, शांत हो जाएं, हम उसका उपाय करेंगे। क्या उपाय करेंगे? मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर चले जाइए, जिस मंदिर में हनुमान जी को चोला चढ़ता हो, सिंदूर लगाया जाता हो, और वहां जाकर के पुजारी जी से बोलिए कि हनुमान जी के चरणों में से जरा सा सिंदूर निकाल करके आपको एक कागज में दे दें। वो सिंदूर आप ले आइए, वो चमत्कारी सिंदूर है। रोज सुबह स्नान करने के बाद इसको अपने मस्तक पर या अपने कंठ पर लगाइए या दोनों जगह लगाइए, लेकिन रोज सुबह स्नान करने के बाद लगाइए और फिर जो करना है करिए। याद रखिए कि इस तिलक को आप लगा रहे हैं, इस तिलक को लगाने के बाद मांस मदिरा का सेवन आप नहीं करेंगे, वरना इस तिलक का प्रभाव शून्य होगा और आपको नुकसान हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये तिलक नियमित रूप से लगाएं, तीन फायदे होंगे। पहला, आपको थकान नहीं होगी, ऊर्जा बनी रहेगी। दूसरा, आप किसी भी तरह की दुर्घटना से सुरक्षित रहेंगे। तीसरा, आपके शत्रु और विरोधी आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे।